हमारे शरीर में मौजूद हड्डियों के जोड़ों की बीमारी है गठिया। दो जगह की जुड़ाव वाले हड्डियों को जोड़ कहते हैं। इनके बीच में पाँच से छह मिलीमीटर की चिकनी परत यानी कार्टिलेज होती है। यही कार्टिलेज धीरे धीरे कम होने लगती है। इसी कारण से जॉइंट्स और इसके आसपास की मांसपेशियों में अकड़न होने लगता है। जॉइंट्स टेढ़े होने लगते हैं। इसी कारण से जॉइंट्स और इसके आसपास की मांसपेशियों में अकड़न व काफ़ी दर्द रहता है। जॉइंट्स टेढ़े होने लगते हैं। मरीज़ को चलने फिरने में दिक्कतें महसूस होने लगती हैं। अब आइए जानते हैं कि गठिया या arthritis कुल कितने प्रकार के होते हैं। देखा जाए तो शरीर के जॉइंट्स के हिसाब से यह रोग कई प्रकार के हो सकते हैं। जैसे बढ़ती उम्र को देखते हुए ओस्टियो arthritis के मरीज़ भारत में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इसमें मुख्यतः घुटने और हिप के arthritis आते हैं। फिर है रूमेटॉइड arthritis, जो अनुवांशिक होती है। यानी अगर किसी के पेरेंट्स को arthritis है तो उनके बच्चों में भी जीन के माध्यम से यह arthritis होने का खतरा बन जाता है। इसमें सामान्यतः कम उम्र के बच्चे या युवावस्था में arthritis के लक्षण दिखने शुरू हो जाते हैं। रूमेटॉइड arthritis में पेशेंट के हाथ पैर की उंगलियाँ, उनमें अकड़न और उंगलियों का टेढ़ा हो जाना देखा जा सकता है। कमर की हड्डी जाम हो जाती है, जिसे एंकाइलोजिकल स्पॉन्डिलाइटिस बोलते हैं। कभी-कभी बचपन में हड्डी के जोड़ के अंदर पेप्टिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर कार्टिलेज प्रभावित हो जाती है। यह इन्फेक्शन कार्टिलेज को जोड़ों से धीरे-धीरे खत्म करने लगती है, जिससे गठिया हो जाता है। रक्त में यूरिक एसिड का लेवल बढ़ जाने के कारण जॉइंट्स के अंदर यूरिक एसिड के क्रिस्टल बढ़ जाते हैं और कार्टिलेज को नुकसान पहुंचाते हैं। इसे मेटाबॉलिक गॉट arthritis के नाम से जाना जाता है। जॉइंट्स के अंदर किसी भी कारणवश फ्रैक्चर हो जाने से कुछ समय बाद ट्रॉमेटिक arthritis हो जाती है। ट्रॉमेटिक arthritis कम उम्र या युवावस्था में भी हो सकती है। आइए जानते हैं गठिया होने के कारण। नियमित रूप से व्यायाम न करने से यह हो सकता है। घुटनों, हिप बोन और स्पाइन पर बहुत ज़्यादा वज़न होने पर दबाव पड़ने से यह हो सकता है। खेलते समय या दुर्घटना के दौरान चोट लगने से यह हो सकता है। खान पान की गलत आदत और पौष्टिक व संतुलित आहार का सेवन नहीं करने से भी यह रोग हो सकता है। शरीर में विटामिन डी की कमी के कारण गठिया रोग हो जाता है। प्रदूषण वाली जगह पर रहने के कारण यह रोग हो जाता है। तंबाकू, धूम्रपान और शराब का सेवन करने से भी यह रोग होता है। आनुवांशिक होने से बच्चों में गठिया के जीन मौजूद रहने के कारण यह होता है। अब आइए जानते हैं इसके उपचार के बारे में।
डॉक्टर की ज़्यादातर कोशिश रहती है कि गठिया के मरीज में मौजूदा गठिया को बढ़ने से रोका जाए। डॉक्टर मरीज के स्थिति के हिसाब से उचित दवाई चलाते हैं ताकि गठिया नियंत्रित रहे, बढ़े ना। अगर सीवियर स्टेज पे arthritis पहुंच जाए तो जोड़ों में मौजूदा कार्टिलेज पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो जाती है। ऐसे में फिर सर्जरी का सहारा लिया जाना चाहिए। Arthritis को पहचानने के लिए सबसे पहले ध्यान रहे उस जोड़ का एक्सरे जरूर करवाएं जहां दर्द महसूस हो रहा हो और अपने डॉक्टर को अवश्य दिखाएं। अब आइए जानते हैं कि अगर सही समय पर उपचार न हो तो क्या हो सकता है इसके दुष्परिणाम। ऐसा रिसर्च में पाया जाता है कि गठिया हर वर्ष धीरे-धीरे बढ़ने वाली बीमारी है। अगर सही समय पर इसका इलाज नहीं कराया जाए तो यह मरीज के आंखों को, गुर्दे को, फेफड़े जैसे तमाम शरीर के किसी भी अंग को नुकसान पहुंचा सकती है। एक रिसर्च में ऐसा देखा गया है कि पुरुषों से अधिक महिलाओं में यह बीमारी अधिक देखने को मिलती है। महिलाओं में यह बीमारी 40 वर्ष से अधिक उम्र वाले जिनका मासिक चक्र या तो बंद हो गया हो या होने के कगार पर रहता है, उनमें यह समस्याएं देखने को मिलती हैं, क्योंकि शरीर में एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल बहुत तेजी से कम होने लगता है, जिससे उनमें सूजन व दर्द आ सकती है और गठिया की समस्या उत्पन्न हो सकती है। अब आइए जानते हैं कि इसकी शुरुआती लक्षण कौन-कौन से होते हैं। शुरुआत में ज़्यादातर देखा गया है कि जोड़ों में दर्द रहना, जकड़न या सूजन का आना, धीरे-धीरे जोड़ों में टेढ़ापन आना, जिसके कारण व्यक्ति को रोजमर्रा के कार्य करने में दिक्कतें आ सकती हैं, जैसे सीढ़ियां चढ़ने में, सीढ़ियां उतरने में दर्द का अनुभव होना, इंडियन टॉयलेट में सही ढंग से नहीं बैठ पाना, दर्द का अनुभव होना इत्यादि शुरुआती लक्षण हो सकते हैं। अंत में हम जानते हैं कि क्या यह रोग जड़ से ठीक हो सकता है या नहीं। एक रिसर्च के मुताबिक हमारे देश में 18 करोड़ से ज़्यादा गठिया के मरीज हैं, जिनमें केवल 20% गठिया के मरीज 30 वर्ष से कम उम्र वाले हैं। तो सवाल यह है कि क्या इसे पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है? ऐसा देखा जाता है कि इस रोग को अपनी जीवन शैली में सुधार कर, खान पान में सुधार कर, नियमित व्यायाम करने से, प्रदूषण इत्यादि से दूर रहने से इसे रोका जा सकता है। सर्जरी के माध्यम से कार्टिलेज रिसर्फेसिंग कर इसे ठीक किया जा सकता है, अगर arthritis लास्ट स्टेज पे पहुंच गया हो तो।
दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो तो कृपया कर social surgeon के इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को अपने परिवार, रिश्तेदार, दोस्त, सगे संबंधियों तक अवश्य पहुंचाएं ताकि उन्हें भी social surgeon की तरफ से जानकारी मिलती रहे। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। social surgeon की पूरी टीम आपके सवालों का जवाब देने के लिए पूरी कोशिश करेगी। धन्यवाद।